मित्रों नमस्कार। Mantra Jadibuti gyan चैनल में आप सभी का स्वागत है। और मेरे सभी प्यारे दोस्तों, भाइयों को, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, सबको होली की बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं इस टॉपिक पे वीडियो लेके आया हूँ। मैं ये किसी की दवा बना रहा था, तो इसमें आज मैं कोई दवा नहीं बताऊंगा। दवा बनाते बनाते मैंने सोचा कि एक वीडियो बना दूं। कुछ भाई, मैंने पिछली बार वीडियो बनाया था कि मतलब हस्तमैथुन के क्या क्या नुकसान हैं, और बहुत से भाई लोग ने वीडियो देखा भी, लेकिन बहुत से लोगों को मैंने बताया यह तरीका, जो मेरे पास दवा लेने आते हैं उनको भी, लेकिन वो क्या कहते हैं, बहुत से लोग कहते हैं कि हम कसम भी खा लेते हैं, उसके बाद भी हम हस्तमैथुन की आदत को छोड़ नहीं पाते हैं। तो आज उस टॉपिक पे वीडियो लेके आया हूँ, जो जिस भी भाई ने इस वीडियो को पूरी देख लिया है, समझ लीजिए उसकी लाइफ बदल जाएगी। मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है, जो मैं बताऊंगा अगर उस चीज़ को बंदे ने कर लिया तो सौ परसेंट गारंटी है। मेरा भरोसा है अपनी बात पे और अपने ईश्वर पे भरोसा है कि मेरी ये बात जो है, जिसको भी मैं बताऊंगा, जो भी सुनेगा, उस पर असर ज़रूर पड़ेगा। अब मैं बात करने जा रहा हूँ इस जगह मेडिटेशन की और इस मन की, क्योंकि मन इतना चंचल होता है, मन केवल हमेशा गलत रास्ते पे ही ले जाता है, ठीक। और आपको इस जगह क्या करना है, अपने मन की ना सुन के अपने हृदय की सुनना है। अपने हृदय की पुकार इंसान कैसे सुनता है, ऐसे कभी नहीं सुन सकता इंसान हृदय की पुकार, क्योंकि आजकल इतनी टेक्नोलॉजी आ गई है कि हर तरफ काम वासना ही है, इंसान केवल उसी में फंसा है। आजकल कभी किसी को कोई ये नहीं सिखाता है कि एक अपने शरीर में एक हृदय भी एक ऐसी जगह है जो वो भी शांति अंदर चाहता है, क्योंकि हस्तमैथुन करने वाले बंदे के अंदर क्या होता है, अशांति भी आ जाती है, उस उस वो डिप्रेशन में जाने लगता है, उसको यहाँ तक कि कुछ तो ऐसे दोस्त मुझसे इलाज करवा रहे, इलाज करवाया है, वो कहते थे कि मैं जो है आत्महत्या कर लूँगा। मैंने अपने कई पेशेंट्स का इलाज जो है मेडिटेशन के द्वारा ही किया है, दवा उनको देता रहा हूँ, मेडिटेशन किया। अब मैं बता रहा हूँ मन कैसे नुकसान करता है।
कहते मनवा तो पंछी भया उड़ के चला आकाश, ऊपर से ही गिर पड़ा यो माया के पास। ठीक? और इसी मन बताते हैं, मन जो है पंछी है, ये हवा से भी तेज भागता है और सीधा आके माया जाल में, माया कह लीजिए चाहे बुराई कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, माया जो है हमेशा बुराई ठगती है इंसान को, समझ लीजिए छल करती है, कपट करती है। क्या है माया? और इस मन को मारने के लिए कहा गया है कि मन को मारो ज्ञान से मिट जाए मन की दौड़, और कहें कबीर बिन ज्ञान के तीन लोग नहीं ठौर। अगर इंसान को ज्ञान नहीं है तो उसका कहीं पे भी ठौर नहीं है, जहाँ पे भी जाएगा उल्टी सीधी बात करेगा। अगर आपको किसी चीज़ के बारे में आप जैसे हस्तमैथुन नहीं ले लो, बंदों को मालूम नहीं होता है, जो भाई उनकी कम उम्र होती है वो भी जो है गलत संगत में पड़े और क्या हुआ, वो अज्ञानता हुई समझ लीजिए, उनको उनके अंदर ये अज्ञानता ही है कि हस्तमैथुन करते हैं, और उसी अज्ञानता की भरपाई जो है वो जब इस चीज़ को समझते हैं जब तक, तब तक इतनी देर हो जाती है। जब छोड़ते हैं तो किसी को धात हो जाती है, किसी का मसाना कमज़ोर हो जाता है। छोड़ने के बाद दुनिया भर की बीमारी शुरू, और उसके बाद पढ़ते हैं वैद्य हकीमों के चक्कर में बस खाली दवा खाते रहते हैं। ठीक, तो ये तरीका गलत है। आप इलाज के साथ साथ, और जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं पूरी देखेंगे, मेरी उनसे विनती है। मैं क्योंकि ये नहीं चाहता हूँ कि कोई भाई अस्वस्थ रहे, मैं ये चाहता हूँ जितने भी भाई हैं स्वस्थ रहें। और ये जो गलत लत पड़ गई है, गर्म जलवायु कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए, ये भी एक समझ लीजिए काल का जाल है। अब ये सब जाल काल वाली ये सब बातें जो है वही समझेंगे जो ईश्वर से जुड़े हैं, जिनका थोड़ा अध्यात्म में और भगवान पे भरोसा हो। आज मैं भी ये कार्य कर रहा हूँ, चैनल बनाया है, तो मेरे ऊपर गुरु की विशेष कृपा है। मैं जब भी खाली समय में रहता हूँ, सत्संग में जाता हूँ, अपने मोबाइल लॉकडाउन नहीं, लॉकडाउन में तो खैर सत्संग भी होना बंद हो गया, लेकिन मैं अपने मोबाइल पे ही सर्च करके अपने गुरु महाराज का सत्संग सुनता हूँ, तो उसका बहुत ही बड़ा असर पड़ता है। क्योंकि देखिए, आप जैसी संगत करोगे, जैसा खाओ अन्न वैसा हो मन, जैसे पियो पानी तैसी हो बानी। ठीक, जैसी संगत आप करोगे, जैसा खान पान रहेगा, आपका दिमाग भी मन भी उसी तरह भागेगा। जब अगर किसी के अंदर पॉजिटिव ऊर्जा है तो उसके सामने चाहे जितना उलझा हुआ इंसान हो, जहाँ उसके सामने जाएगा, उसकी ऊर्जा जो है, पॉजिटिव वाले की ऊर्जा जो है वो निगेटिव वाले को असर करेगी। अगर दोनों ही निगेटिव हैं तो दोनों जो है वही बात करेंगे। अब काम वासना में घिरे हुए इंसान के पास आप जाओगे, केवल वो काम वासना की ही बात करेगा। ठीक, लेकिन जिसके अंदर सकारात्मक ऊर्जा है, उसी की बात का आपके ऊपर असर पड़ेगा। जो बंदा चोरी कर रहा है, अगर वो कहेगा तुम, तुमको अगर वो ज्ञान देगा कि चोरी करना छोड़ दो तो तुम्हारे ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। क्योंकि इस शरीर में भी समझ लीजिए एक एनर्जी होती है, जो हमारे शरीर से तरंगें निकलती रहती हम दोनों, हम जब किसी के भी सामने जाते हैं तो एक दूसरे की समझ लीजिए एनर्जी एक दूसरे से टकराती जब हम बात करते हैं। तो उसी से, उसी तरंगों द्वारा आपने ये देखा होगा ज़्यादातर जो है बुरी बुरी एनर्जी अपनी ओर बहुत तेज़ी से खींचती है। आप किसी के साथ गए, आपको किसी ने कहा लो थोड़ी सी दारू पी लो, आपने नहीं पिया, आप नहीं भी पी रहे हैं, अगर उसके आप साथ में उठ बैठ रहे हैं, आप आज नहीं पियोगे कल नहीं पियोगे, लेकिन कुछ दिन बाद कहोगे लाओ थोड़ी सी पी के देखें, ठीक। उसी के बाद आपने जहाँ उसको पिया, ये समझ लीजिए यही है माया और काल का जाल। आप वहाँ फंसे, क्योंकि जब बच्चा जन्म लेता है, पैदा होता है, माँ के गर्भ में रहता है, तो भगवान से यही प्रार्थना करता है कि हे भगवान मुझे इस नरक से निकाल, मैं बाहर जाके तेरी ही भक्ति केवल करूँगा। लेकिन जहाँ वो उसका जन्म होता है, वो जन्म होते ही समझ लीजिए मोह माया में, माया जाल में फंस जाता है। उससे, उस माया से कौन निकालता? माया, मैं ये नहीं कहूँगा कि घर त्याग देना चाहिए, परिवार की जिम्मेदारी निभा के भी आध्यात्म में, भक्ति में जुड़ा जा सकता है, ठीक। उसी के बाद जो है उसका शुरू हो जाता है माया जाल। अगर वो संगत उसकी जैसी रहेगी वो वैसा ही बनेगा। पहले के गुरु, पहले जो है गुरुकुल में क्या होता था, 25 वर्ष तक, मैंने वीडियो में पीछे भी बताया है, 25 की वर्ष की आयु तक तो उनको सेक्स की कोई बात ही नहीं बताई जाती थी, कभी कोई बात ही नहीं होती थी। बड़े हुए, थोड़े समझदार हुए, गुरुकुल में भेज दिया गया, आध्यात्म की बात होती थी, केवल आध्यात्म, तो उनको ज्ञान होता था, ठीक। इसीलिए मैं बता रहा हूँ, केवल कभी भी ये जो मरीज है, हस्तमैथुन का मरीज है, सबसे पहले तो अपनी संगत सुधारे। अगर उसकी गलत संगत रहेगी तो कभी उसकी पॉजिटिव ऊर्जा नहीं आ सकती है। आपने देखा होगा कि जितने भी गुरु भक्त जुड़े हुए होते हैं, वो सत्संग में जाते हैं तो उनको आपने केवल उनकी सोच, कोई बहुत बड़ी आफत भी आ जाती है तो क्या करते हैं, क्योंकि वो भगवान की भक्ति करते हैं, उन अपने गुरु के प्रवचन सुनते हैं, तो गुरु का वचन भी समझ लीजिए गुरु मंत्र के समान होता है। उनके वचन सुन के उनका मन एकदम तृप्त हो जाता है, हृदय जो है एकदम शांत हो जाता है, पूरी उनकी उलझनें खत्म हो जाती हैं। जब इंसान का मन शांत रहेगा, हृदय स्वस्थ रहेगा, तो वो भी स्वस्थ रहेगा, तो उसकी एनर्जी भी स्वस्थ रहेगी, उसकी सोच भी स्वस्थ रहेगी।
तो सबसे पहले मैं यही बताना चाहूँगा कि आप उस मेडिटेशन को अपनाएँ, ठीक है। मेडिटेशन ज़रूर करें, चाहे दस मिनट करें। अगर आप, अब कुछ लोग कहते हैं मेरे पास समय नहीं है, मन भागेगा। अब मन की बात मैं कह रहा हूँ कि कैसे इंसान गली, गलत लत छोड़ सकता है। जो कहते हैं मैंने कसम खाया, कसम खा के नहीं छोड़ छोड़ पाया ये आदत, तो उनके लिए मैं कहना चाहूँगा। अब एक छोटा सा मैं आपको दृष्टांत सुना रहा हूँ, उदाहरण दे रहा हूँ। अब जैसे कहीं भी हो आप गन, आप खेत में जा रहे हो, खेत की तरफ जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, अब मन देखिए कैसे क्या क्या करवाता है। आपने, आपकी आंखों ने देखा कि वहाँ गन्ना लगा है, आपके मन में क्या आया कि चलो गन्ने को तोड़ते हैं, चोरी करके और खाते हैं, ठीक। उस जगह सारा काम आपका मन कर रहा है, ठीक। अब क्या करेगा, मन में आपके ये आएगा कि चलो आगे बढ़ो, तो आपका पैर चलने लगेगा, आप आगे बढ़ने लगोगे। जब आगे जाते जाते फिर मन में एक बार ये आएगा कि कोई देख तो नहीं रहा है, आप इधर उधर गर्दन घुमाओगे, आंखें इधर उधर करोगे कि कोई नहीं देख रहा है। फिर आप अपना हाथ आगे बढ़ाओगे, उसके बाद आप तोड़ोगे, तोड़ के चले आओगे। एक आपने समझ लीजिए गलत किया तो इस जगह आपका चल शरीर रहा है, ठीक, लेकिन उसको काबू में किसने किया है? आपके मन ने। अगर यही आप गुरु की संगत में जाओगे, सत्संग करोगे, कुछ भी करोगे, तो आपके हृदय, आपने इस चीज़ को गौर किया होगा, आप कभी भी कोई गलत चीज़ करते हैं जो अध्यात्म से जुड़े हैं या ईश्वर से जुड़े हैं, अच्छाई के रास्ते चलते हैं, उन्होंने ये चीज़ ज़रूर गौर किया होगा। कभी भी कोई अगर वो अपने से अपना नुकसान होने वाला कार्य करते हैं या हस्तमैथुन ही करने जाते हैं, तो एक बार अंदर से आवाज़ ज़रूर आती है कि इस काम को मत करो, ये गलत है। तो उस जगह समझ लीजिए हृदय आवाज़ देता है आपका। लेकिन इंसान हृदय की ना सुन के मन की क्यों सुन रहा है? क्योंकि वो अपने अंदर बैठे हुए भगवान को नहीं ढूंढ पा रहा है, ठीक। अगर आप अपने आप को नहीं पहचानोगे तो आप गलत रास्ता नहीं छोड़ सकते, अपने हृदय की नहीं सुन सकते हो। तो मेडिटेशन करने से क्या होता है, जितनी भी ब्रह्मांड की एनर्जी है, पॉजिटिव एनर्जी है, नकारात्मक ऊर्जा को बाहर हमारे शरीर से निकाल के हमारे शरीर में पॉजिटिव ऊर्जा का संचार करती है। जो बंदा कहता है कि मैं ये काम नहीं कर सकता हूँ, आप चाहे एक महीना मेडिटेशन करके देख लीजिए, एक महीना बंदा अगर कहता है मैं कार्य नहीं कर सकता हूँ तो वो उस कार्य को यही कहेगा कि ये कार्य कैसे नहीं हो सकता। वो समझ लीजिए अपनी सारी निगेटिव सोच को पॉजिटिव में कर देगा। और वो जो भी पेशेंट हो, चाहे धात का हो, चाहे किसी भी प्रकार का हो, अगर मेडिटेशन वो करता है तो उसकी सोच भी सकारात्मक होने लगेगी, उसकी आधी बीमारी तो धीरे धीरे ऐसे ख़त्म होने लगी। क्योंकि मेडिटेशन करने से क्या होता है, मेडिटेशन करने का मैं तरीका भी बता दे रहा हूँ आपको। पलथी मार के एकदम रीढ़ की हड्डी सीधे करके एकदम शरीर ढीला छोड़ देना और आंखें बंद करके आपको कुछ नहीं सोचना है। शुरू में तो देखिए आपका मन बहुत भागेगा, ठीक। जब हम अपने मन की सुनते हैं तो हमको तकलीफ होता है, लेकिन जब हम ध्यान करने के लिए बैठते हैं, अपने श्वास का आपको आंखें बंद करके ध्यान लगाना कि केवल मेरी सांस आ रही जा रही, उसी पे ध्यान लगाना है। तो उस समय मन को तकलीफ होती है कि ये ईश्वर की तरफ भाग रहा है और हृदय खुश होता है। आप करके देखिए, मेडिटेशन करेंगे तो आप अपनी ये जो आदत को नहीं सुधार पा रहे हैं, कहते हैं कसम खा ले, खा लिया है, नहीं छोड़ पा रहे हैं। कसम खा के क्या छोड़ पाओगे जब तुमने अपने हृदय को, अपने आत्मशक्ति को इतना कमजोर कर लिया है, तो कैसे तुम अपना, अपनी पहचान ही खोए बैठे हो, तो कैसे अपने उसको मजबूत करोगे हृदय को। इस टेक्नोलॉजी के चक्कर में लोग अपने हृदय की बात को सुनना बंद कर दे रहे हैं, ठीक है। अपने हृदय की सुनिए। अगर वाकई में आप ठीक होना चाहते हैं तो इस चीज़ को एक गांठ बांध के रख लीजिए कि मैं ये कार्य नहीं करूँगा। कसम भी अगर आप खा रहे हैं, आप अपने मन को रोकिए, ठीक। और मन को रोकने के लिए मैं यही कह रहा हूँ कि मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है। आपका मन करेगा, जब आप मेडिटेशन करोगे मन उधर भागेगा कि चलो उठ। अगर पॉर्न फिल्म देखने वाला है उसको पॉर्न फिल्म की चित्र दिखाई देंगी, तो उस पर आपको गौर नहीं करना। ये प्रण करके आपको ध्यान लगाना है कि बस मुझे अपनी सांसों पे ध्यान करना है, बस, और कुछ नहीं। अगर कुछ आता है तो विचार आने आ रहे हैं, आने दीजिए, ये मन आपको बहुत भटकाएगा, लेकिन धीरे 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 आप अपने मन पे भी काबू पाने लगोगे। जब अपने आप मन पे काबू पाने लगोगे, आपका मन भागेगा, आप सोचेंगे कि अरे वो काम कर लूँ, ठीक। तो आप तुरंत फिर जहाँ आपका मन भागे तुरंत बस इस चीज़ पे आपको ध्यान लगाना है कि सांस मेरी चल रही है। जहाँ ध्यान जाएगा बस तुरंत फिर अपने मन को खींच लीजिए कि सांसों पे ध्यान करना है। एक बार में ये चीज़ नहीं होगी, धीरे धीरे आप जैसे जैसे अपने मन पे मन पे काबू करने लगोगे वैसे वैसे आपकी हस्तमैथुन करने की भी आदत धीरे धीरे छूटेगी। मैं ये नहीं कहूँगा एक दिन में छूट जाएगी। तो उस समय जब आप अपने आप को पहचानोगे ना, तो आप खुद, जैसे कुछ लोग कहते हैं अपने आप को पहचानने से क्या होगा, ध्यान से क्या होता है। देखिए, अगर जिस बंदे को भूख लगी है वही जान सकता है कि भूख कैसी होती है। सामने वाला बंदा तो बस यही कहेगा भूखा है, खाने वाला बंदा ही बता सकता है। जैसे कुछ लोग कहते हैं आपने भगवान को देखा है, अनुभव किया है, अगर आपको कोई जलेबी खिलाता है तो जो अनुभव आपने खा के किया उसके मिठास की, वो आप ही, आप खुद जान सकते हो। सामने वाला बंदा बस आप खाली उससे ये कहो कि बहुत अच्छा है, मीठा है, बस केवल वो यही जान सकता है। लेकिन जिस, जो बंदा ग्रहण कर रहा है, उस चीज़ को खा रहा है तो वही जान सकता है। तो उसी प्रकार जो है ईश्वर है मेडिटेशन करने से ईश्वर अपने अंदर जो बैठा हुआ भगवान है, हम इसी सब भाग दौड़ की उसमें जो है अपने अंदर की बैठी हुई शक्ति को खो रहे हैं और खोते जा रहे हैं, बहुत दूर चले जा रहे हैं, बस केवल इन्हीं सब चीज़ों में फंसे जा रहे हैं। जब आप मेडिटेशन करने लगोगे तो आपके अंदर की ताकत मजबूत होगी, आपका आत्मविश्वास होगा मजबूत, आपका हृदय मजबूत होगा, ठीक है, आपकी इंद्रियां, नाड़ियां सब मजबूत होना शुरू हो जाएंगी। तो वही दवा जो आप छः महीना खा रहे हो, आप ब्रह्मचर्य का पालन करिए, वीर जितना ज़्यादा हो बचाइए, इसमें आपके शरीर में तेज आने लगेगा। आप एक महीने मेडिटेशन करके देखिए, इस चीज़ का मैं दावा कर रहा हूँ, क्योंकि मैं भी मेडिटेशन करता हूँ, इसलिए मैं मेडिटेशन के चमत्कार जानता हूँ, ठीक है। और ईश्वर की कृपा ऐसा नहीं कि किसी ने, अब कुछ लोग कहते हैं मेरे ऊपर ईश्वर की कृपा ही नहीं। आप जिंदा हो, इससे बड़ी ईश्वर की कृपा कुछ हो ही नहीं सकती है, ठीक। उसने आपको हाथ पैर दिया, सब कुछ दिया है, आप कुछ भी कर सकते हो, इंसान कुछ भी कर सकता है। मानव जन्म जो है, भगवान भी, भगवान ईश्वर भी जो है मानव जन्म को दुर्लभ बताते हैं, वो भी सोचते हैं कि काश हम भी मानव होते। ठीक, मानव सब कुछ कर सकता है। एक बार मानव कुकर्म करने के बाद भी अपनी गलती को सुधारे, गलती को सुधार के फिर से अच्छाई के रास्ते पे चल के अपने सारे पाप को काट सकता है। लेकिन ईश्वर जो है कर्म के बंधन में बंधे हुए हैं। अब जैसे गरुड़ देव है, उनको बारिश करना है तो बारिश ही करना है, उनका एक ही नियम है। ब्रह्मा, ब्रह्मदेव है सृष्टि के रचयिता हैं और विष्णु भगवान है पालनहार, ठीक, उनका काम है पालन करना। तो जो अपनी अपनी जिम्मेदारी में बंधा वो तो केवल उसी उसी में रह सकते हैं। लेकिन इंसान एक ऐसी चीज है जो कुछ भी कर सकता है, गलतियां करने के बाद भी वो ईश्वर गुरु शरण में जाने के बाद वो अपने सारे पाप धुल सकता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान करिए। आप अगर हस्तमैथुन करने के लिए, पॉर्न फिल्म देखने के लिए एक घंटा बर्बाद कर सकते हैं, तो अपनी ज़िंदगी से जब आपको प्यार नहीं है, ठीक है, आप भी बीमार हो गए, आप जब बीमार होगे तो आपका पार्टनर भी बीमार होगा, क्योंकि आप जब उसकी ख्वाहिश ही नहीं पूरी कर पाओगे तो सीधी सी बात है उसको बीमारी होगी। अब आप ही हो, आप पॉर्न फिल्म देखते हो, आपके अंदर गंदे विचार आते हैं, जब तक आप कुछ नहीं, आप नहीं कर लेते हो अपना जो भी करते हो, हस्तमैथुन करते हो, वीर स्खलित जब बंदा कर लेता है तो उसका मन एकदम शांत हो जाता है। लेकिन वही गलती उसको तब पता चलती है जब उसको असली मैदान में उतरना पड़ता है। तो उस जगह मैदान में क्या हुआ, कहते बिना हथियार लिए जाओगे तो लड़ने तो हार जाओगे। तो जब आपका हथियार ही आपका मज़बूत नहीं है तो आप पहले ही हार जाओगे जंग लड़ने से पहले ही। तो आप जब मेडिटेशन करोगे तो आपकी सारी शरीर की पावर आने लगेगी, आप खुद इतना आत्मविश्वास मज़बूत हो जाएगा। आप मेडिटेशन खाने के बाद कसम खा लीजिए, मैं इस चीज़ का दावा करता हूँ, जो कहता है मैं कसम खा के भी नहीं हस्तमैथुन छोड़ पा रहा हूँ, इस चीज़ का मैं दावा कर रहा हूँ कि वो बंदा छोड़ देगा ज़रूर। जो बंदा अपनी बात का पक्का ना हो तो उसका इंसान होना धिक्कार है, वो उसकी गिनती इंसानों में नहीं होती, उसकी गिनती जानवरों में होती है। ठीक है मित्रों तो मैंने इस वीडियो में जो भी अगर किसी को बात बुरी लगी हो तो मेरा चैनल अनसब्सक्राइब वो करके चला जाए। जिस भाई को भी अच्छी लगी हो, जानकारी चाहता है, अगर अच्छी अच्छी जानकारी चाहता है, अच्छी नॉलेज चाहता है तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे और बात ना पसंद आए अनसब्सक्राइब हो जाए। क्योंकि मैंने कभी सब्सक्राइब करने के लिए कोई ज़्यादा ज़ोर नहीं दिया, मैं इसलिए कहता हूँ कि भाई फ़ायदा उठा सकें। ठीक? और सब्सक्राइब करने की बात रही, जो जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं या मैं मैं समझ लीजिए मेरे सब्सक्राइबर हैं, सब्सक्राइबर मुझसे नहीं, मैं अपने सब्सक्राइबर से जुड़ा हूँ। ठीक? तो वो भी एक ईश्वर की कृपा है, जिसको मेरे साथ जुड़ना लिखा होगा वो जुड़ेगा, जिसको नहीं जुड़ना होगा वो नहीं जुड़ेगा। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। अब मैं उम्मीद इतना ही करता हूँ, क्योंकि मैंने ये सोच के ही वीडियो बनाया। आज मैं मैं भी मेडिटेशन करके ही उठा था, तो हो सकता है ये अंदर की ही मेरी ताकत ने, अब मुझे क्या हुआ, मुझे विश्वास है कि लोग छोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि मैंने मेडिटेशन किया, मैं मेडिटेशन करता हूँ, मेरा आत्मविश्वास मज़बूत हुआ ना। मेरे अंदर की ताकत ही कह रही है कि मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरा वीडियो बनाना सफल होगा। ये मेडिटेशन का ही चमत्कार है। अगर मैं ये सोचता कि क्या करना यार, वीडियो बना के छोड़, कोई देखेगा ही नहीं, तो क्या फ़ायदा बनाने से, तो ये फिर मन की बात हो गई, हृदय की बात नहीं सुना। ठीक, जब मेडिटेशन बंदा करेगा, ध्यान लगाएगा, तो हृदय की ओर वो जाएगा। और हस्तमैथुन करते हैं से हृदय हृदय सारे अंग कमज़ोर हो जाते हैं। मेडिटेशन आपके सारे अंगों को मज़बूत करता है, क्योंकि आप ईश्वर की ओर जाते हो और ईश्वर ही वो शक्ति है, क्योंकि ईश्वर से ही सब कुछ उत्पत्ति हुई है। तो आपने जितना खोया है उस समझ लीजिए उस ईश्वर के ही ध्यान में ही आप सब कुछ पा जाओगे। धन्यवाद मित्रों, और होली की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। और मेरी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि मेरे जितने भी भाई दोस्त हैं, चाहे सब्सक्राइबर हों, अब कुछ लोग मुझे गालियाँ भी देते होंगे कि बहुत ज़्यादा लेक्चर सुना रहा है, तो उनको भी भगवान जो है खुश रखे, सलामत रखे, उनको सद्बुद्धि दे। और मैंने जो बताया है, चाहे मित्रों पाँच मिनट ही मेडिटेशन करिए, लेकिन ज़रूर करिए। धन्यवाद।